दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको इस तरीके का कुछ बैकग्राउंड दे दूंगा और इसे किस तरीके से एडिट करना है फुल ट्यूटोरियल आपको सिखाऊंगा, हर एक चीज़ को डिटेल में सिखाऊंगा और इसी के साथ जो साउंड इफेक्ट आप कहां से यूज़ करोगे वो भी बताऊंगा। और यहाँ पे आप लोग जितने भी ऑब्जेक्ट्स एंड कैरेक्टर्स देख रहे हो वो भी आपको मिल जाएगा। तो यहाँ पे जो आप देख रहे हो ये एक शॉर्ट्स का एडिटिंग ओवरव्यू है। मैंने यहाँ पे काइनमास्टर से एडिट किया है। आपके फोन में कोई और ऐप्स है तो आप उससे भी एडिट कर सकते हो। जैसा कि आप लोग देख पा रहे हो यहाँ पे हर एक ऑब्जेक्ट जो मैं यूज कर रहा हूँ, जैसे कि एग हो गया या फिर आ, कुछ और भी चीज, जितने भी चीजें हैं यहाँ पे सभी के सभी एक्सटर्नल तरीके से ऐड किया गया है और हर एक ऑब्जेक्ट्स को अलग अलग तरीके से एडिट किया गया है। सबसे पहले मैं आपको कैरेक्टर्स के बारे में बता देता हूँ। मैं ऑलरेडी बहुत सारे कैरेक्टर्स अपने चैनल पे अपलोड करके रखा हूँ, आपको वहाँ से कोई सा भी कैरेक्टर चाहिए तो आप फ्री में यूज कर सकते हो। आप एक बार मेरे कैरेक्टर्स एंड animation ट्यूटोरियल वाले प्लेलिस्ट में विजिट करना, वहाँ पे आपको बहुत सारे कैरेक्टर्स देखने के लिए मिल जाएंगे। हर एक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको कैरेक्टर्स के डाउनलोड लिंक भी मिल जाएंगे। तो दोस्तों वीडियो को एंड तक देखना ताकि आप लोग हर एक प्रोसेस को अच्छे से समझ पाओ। और इस वीडियो में मैं आपको सबसे पहले बैकग्राउंड बनाना सिखाऊंगा और इसके लिए आपको एक एप्लीकेशन का जरूरत पड़ेगा जिसका नाम है I B I S paint. तो सबसे पहले आपको I B I S paint application को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर लेना है। इधर प्लस पे क्लिक करना है, इधर नाइन इस टू सिक्सटीन का रेशियो सिलेक्ट करना और फोर के कर लेना है, ठीक है। और ओके कर देना तो आपके सामने इस तरीके का ब्लैंक कैनवास आ जाएगा। अब मैं क्या करूंगा, एक इमेज यहाँ पे इंपोर्ट करूंगा, वाल का इमेज, ठीक है। और यहाँ पे जितने भी इमेज वगैरह इंपोर्ट करूंगा सबके सब कॉपीराइट फ्री होते हैं। आप जो इमेज सर्च मैन एप्लीकेशन है वहां से डाउनलोड कर सकते हो। बट ये ध्यान रखना कि कोई भी इमेज में कंपनी का वाटरमार्क नहीं होना चाहिए या लोगो वगैरह नहीं होना चाहिए, ठीक है। तो मैंने यहाँ पे इमेज को इंपोर्ट कर लिया। अब मैं क्या करूंगा, ब्रश पे क्लिक करूंगा और इधर से इरेजर चूज करूंगा। अभी आपको ऊपर के एक बटन पे क्लिक करना है, इधर एस दिख रहा होगा, इधर क्लिक करना है और इधर इस तरीके से आपको जो है इरेज कर लेना है बैकग्राउंड को, ठीक है। कुछ नहीं दोस्तों, दो मिनट में आपका बैकग्राउंड बन जाएगा। मैं जिस तरीके से कर रहा हूँ ना, बस इसी तरीके से आप लोग भी कर लेना, ठीक है। बहुत आसान है, इजीली हो जाएगा। मैं इधर एक सिंपल सा नॉर्मल डिजाइन आपको मतलब दिखा रहा हूँ बैकग्राउंड का। इसके अलावा आप और भी ज़्यादा क्रिएटिव तरीके से भी बैकग्राउंड बना सकते हो। अब हम क्या करेंगे, ऊपर वाले बटन पर क्लिक करेंगे, इसे ऑफ करेंगे और इरेजर को थोड़ा सा बड़ा करेंगे और इधर से पूरी तरीके से इस तरीके से इरेज कर लेंगे, ठीक है। जो ये चुड़ैल का गुफा होगा इसे आप अपने हिसाब से भी डिजाइन वगैरह कर सकते हो। मैं यहाँ पे सिर्फ नॉर्मल तरीके से आपको समझाने के लिए दिखा रहा हूँ। इसके बाद मैं डायरेक्ट आपको काइनमास्टर पे लेके चलूंगा और वहां पे एडिट करके भी दिखाऊंगा। अब इतना होने के बाद आप वापस से इरेजर पे क्लिक करना, ब्रश पे क्लिक करना और यहाँ से ना आपको एक ब्रश चूज करना होगा। आप लोग स्क्रॉल करके नीचे आना तो इधर घास जो ग्रास होता है ना उसका आपको एक ब्रश मिल जाएगा, ठीक है। तो आप उस ब्रश को लेना, इधर से कलर चेंज करके उसे ग्रीन कर लेना। और अब जो आपको ऊपर का सरफेस दिख रहा है ना, इधर पे हम लोग घास बनाएंगे। एक बात दोस्तों हमेशा याद रखना, जो बैकग्राउंड होता है ना ये आपके वीडियो के लिए बहुत इंपॉर्टेंट रोल प्ले करता है। तो आप दो के जगह पाँच मिनट ले लेना, बट अच्छे से बनाना, ठीक है, क्लियर तरीके से बनाना बैकग्राउंड। और अगर कोई चीज़ फ्रेम से बाहर होकर आउटलाइन थोड़ा सा ज़्यादा ही एज पे आ जाए, ठीक है, तो आप क्या करना, इस तरीके से इरेजर चूज करना, ऊपर से एस चूज करना, इधर टैप करना, नीचे टैप करना, ऊपर से लेके नीचे तक अच्छे से क्लीन हो जाएगा। और इतना होने के बाद आप नीचे क्लिक करना और इधर से सेव कर लेना। इसके बाद हम सेम उसी तरीके से एक और कैनवस लेंगे और एक दूसरा तरीके का बैकग्राउंड जो आप लोग बहुत बार देखते हो, ठीक है, दो तरीके का बनता है, एक्चुअली दो तरीके का नहीं बहुत तरीके का बनता है, पर दो तरीके का बैकग्राउंड बहुत ज़्यादा फेमस है। तो दूसरा वाला जो बैकग्राउंड है वो मैं आपको दिखाता हूँ, वो वाला तो और भी आसान है, एक मिनट के अंदर आपका बन जाएगा। इस वाले बैकग्राउंड को भी आपको पिछले वाले बैकग्राउंड की तरह ही एडिट करना है और ऐड कर लेने के बाद आप इरेजर चूज करना और ऊपर आप एक ऑप्शन दिख रहा है उधर क्लिक करके एस पे क्लिक करना। अब आप स्क्रीन पे टैप करना, जो व्हाइट कलर का स्क्रीन है वहाँ टैप करना और नीचे तक टैप करना, तो आपका इस तरीके से कुछ इरेज हो जाएगा, ठीक है। आप लोग अच्छे से जो साइज़ वगैरह है वो अच्छे से देख के इस तरीके से इरेज कर देना। ग्रीन कलर का टिक दिख रहा है उधर पे क्लिक करना तो आपका इरेज हो जाएगा। और सेम इसी तरीके से हम दूसरे साइड को भी इरेज कर लेंगे। आपको यहाँ पे कुछ और ऐड करने हैं तो आप ऐड कर सकते हो, वरना इसे आप सेव कर लेना। अब हम चलते हैं काइन मास्टर पे और मैं दिखाता हूँ आपको आप पूरी तरीके से एडिट किस तरीके से करो। काइन मास्टर पे आपको सबसे पहले इस तरीके का बैकग्राउंड चूज कर लेना है। अब हमने जो बनाया बैकग्राउंड आईबीएस पेंट में, मैं उसे लेके आकर इधर इंपोर्ट करूंगा, ठीक है। इधर इंपोर्ट करने के बाद आप इसे फैलाकर जूम खुद से कर सकते हो या फिर स्प्लिट स्क्रीन कर लेना, तो ये फुल स्क्रीन हो जाएगा। अब इस बैकग्राउंड को और भी ज़्यादा अट्रैक्टिव एंड एनिमेटेड बनाने के लिए हम यहाँ पे क्या करेंगे, कुछ पेड़ पौधे वगैरह ऐड करेंगे जो कि एनिमेटेड होगा, ठीक है। ज़्यादा कुछ टाइम नहीं जाएगा आपका, ज़्यादा से ज़्यादा दस मिनट का जैसा जाएगा एक बैकग्राउंड को एनिमेट करवाने के लिए। सबसे पहले मैं यहाँ पे वाटर ऐड कर लेता हूँ और ये वाटर जो होगा ये भी एनिमेटेड होगा, मैं आपको दिखा रहा हूँ, आप लोग ध्यान से देखते रहना। देखो आप लोग चाहो तो वाटर ऐड कर भी सकते हो, स्किप भी कर सकते हो। तो इधर मैं लेके आकर वाटर को थ्री डॉट पे क्लिक करूंगा और इसे सेंड टू बैकवर्ड कर दूंगा, तो मेरा वाटर जो है पीछे चला जाएगा। आप इस वाटर के इमेज को अच्छे से सेट कर लेना। इसके बाद आप एडजस्टमेंट पे जाना और इधर से आप सेचुरेशन को हाई कर लेना और इसके कलर को चेंज करना हुआ तो ह्यू को थोड़ा बहुत चेंज करना, तो इसका कलर जो है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, इसका कलर मैंने चेंज कर दिया, ठीक है। अब मैं क्या करूंगा, कुछ पेड़ पौधे वगैरह इस बैकग्राउंड में ऐड करूंगा जो कि एनिमेटेड होंगे, मतलब हिलते हुए पेड़, ठीक है। तो इसके लिए मैं इस तरीके का पेड़ पौधे का जो गिफ फाइल होता है वो ले लूंगा, ठीक है। इमेज ले लूंगा, गिफ इमेज है ये, और ये जब आप प्ले करोगे तो आपका जो पेड़ पौधा है वो बहुत अच्छी तरीके से मूव होगा। ये सभी चीज़ें मैं आपको प्रोवाइड करवा दूंगा, डिस्क्रिप्शन में आपको लिंक मिल जाएगा, आप वहां से डाउनलोड कर सकते हो, फ्री में आप लोग यूज़ कर सकते हो, कोई भी इशू नहीं है। तो एक पेड़ को मैंने यहाँ पे लगा दिया, अभी और एक पेड़ चाहो तो आप लगा सकते हो। आप देख रहे हो प्ले करने पे ये पेड़ जो है अच्छे तरीके से मूवमेंट ले रहा है। अब मैं क्या करता हूँ, वाटर के कलर को थोड़ा सा नॉर्मल कर देता हूँ, बाद में ज़रूरत पड़ा तो मैं इसे चेंज कर दूंगा, ठीक है। अभी के लिए इसे नॉर्मल कर देता हूँ और एक दूसरा वाला पेड़ मैं ऐड करता हूँ दोनों साइड पे, एक एक अलग अलग पेड़ ऐड करना आप लोग, बहुत अच्छा दिखेगा आपका बैकग्राउंड, ठीक है। देखो दोस्तों, ये क्रिएटिविटी के ऊपर डिपेंड करता है, आप लोग कितना ज़्यादा क्रिएटिव तरीके से ऐड कर सकते हो या फिर जो है बैकग्राउंड वगैरह को डिज़ाइन कर सकते हो, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। मैं जस्ट एक सिंपल से बेसिक आपको सिखा दे रहा हूँ कि आपको करना कैसे है। इसके बाद आप इफेक्ट पे जाना, इधर से रिपल नाम से एक आपको इफेक्ट मिलेगा, वो लेके आके ना वाटर के ऊपर अच्छी तरीके से एडजस्ट करना, सेंड बैकवर्ड कर देना, तो आपका वाटर जो है ये भी एनिमेट होना शुरू हो जाएगा। अभी मैं आपको दिखाता हूँ। सेटिंग पे जाके इसके स्पीड और स्ट्रेंथ को हाई कर देना। अब आप वीडियो को प्ले करोगे तो आपका वाटर जो है इस तरीके से हिलता हुआ दिखाई देगा। देखो ये शॉर्ट वीडियो है, आपको पूरा अपना एफर्ट लगाना होगा ताकि व्यूअर जो है आपके वीडियो ज़्यादा से ज़्यादा टाइम तक देखे। अब इतना होने के बाद मैं आपको एक ऑब्जेक्ट को एनिमेट करके दिखाता हूँ, क्योंकि ये चीज़ बहुत ज़्यादा फेमस है और बहुत ज़्यादा चलता है, बहुत लोगों को हो सकता है आता है और हो सकता है नहीं भी आता है, तो मैं यहाँ पे आपको सिखा देता हूँ, ठीक है। जैसे कि मैंने यहाँ पे एक नारियल को ले लिया। अब मैं क्या करूँगा, की फ्रेम का यूज़ करूँगा और इसे थोड़ा सा साइड में, मतलब कि थोड़ा सा राइट साइड में आकर इस नारियल को नीचे की ओर लाऊंगा। वो देखते हो ना आप लोग, आप मुझसे ये ले लो वो ले लो इधर आ जाओ, वो वाला वीडियो जो होता है ना शॉर्ट्स का, तो उसके लिए मैं दिखा रहा हूँ, ठीक है, ये वाला चीज़। तो आप की फ्रेम को यूज़ किया और सबसे पहले मतलब स्टार्टिंग में जाने के बाद आप इसे स्क्रीन से बाहर कर देना और बीच में आकर आप इसे इस जो आपको दिख रहा है ना स्पेस, इसके ऊपर बस रख देना। अब आप प्ले करोगे तो नारियल कुछ इस तरीके से मूवमेंट लेगा। आपको बस तीन की फ्रेम का यूज़ करना है। पहला की फ्रेम पे नारियल जो है वो स्क्रीन से बाहर रहेगा, दूसरा जो की फ्रेम है उस पे नारियल जो गुफा दिख रहा है ना इसके ऊपर आएगा, और जो तीसरा की फ्रेम है उसमें नारियल जो है नीचे की ओर ड्रॉप करेगा। बिल्कुल अच्छी तरीके से देख लो, ये पहला की फ्रेम है, ये दूसरा है और ये है तीसरा। आप इसे पूरी तरीके से स्क्रीन में पहले फैला देना, मतलब कि नारियल को, और इसके बाद जाके आप जो है इसे एनिमेट करना। इसके बाद आप लोग बहुत सारे वीडियो में स्मोक वगैरह देखते हो या फिर और भी इफेक्ट देखते हो, तो आपको काइनमास्टर के स्टिकर में मिल जाएगा। आपको यहाँ पे नहीं मिलता तो आप एसेट पे क्लिक करना, तो आपको यहाँ पे बहुत सारे स्टिकर वगैरह मिल जाएंगे। इसके बाद दोस्तों साउंड इफेक्ट के लिए आपको यूट्यूब पे आना है और यहाँ पे सर्च करना है फनी साउंड इफेक्ट। अब देखो आप लोग इतने में ही भाग के मत चले जाना, नहीं तो बाद में आपको इशू होगा। आप अच्छे से फुल वीडियो देख कर जाओ, ठीक है। फनी साउंड इफेक्ट को किस तरीके से यूज करना है वो देख कर जाओ। इसके बाद आप थ्री डॉट पे क्लिक करना, सर्च फिल्टर पे क्लिक करना, क्रिएटिव कॉमन्स यूज करना, अप्लाई कर देना। अब आपको नीचे जितने भी वीडियो शो हो रहे हैं वो कॉपीराइट फ्री होते हैं, ठीक है। आप यहाँ से कोई सा भी वीडियो का साउंड इफेक्ट यूज कर सकते हो। इधर मैं जैसे पहला वीडियो पे क्लिक करता हूँ, इधर से आपको मैं दिखा देता हूँ। इधर आप मोर पे क्लिक करना और डिस्क्रिप्शन आपका ओपन होगा। अब आप पूरी तरीके से नीचे जाना तो यहाँ पे आपको क्रिएटिव कॉमन्स का लाइसेंस दिखाई देगा। तो मैं यहाँ से नीचे आता हूँ तो इधर आपको क्रिएटिव कॉमन्स रीयूज अलाउ लिखा हुआ है, तो आप इस साउंड इफेक्ट को बहुत ही इजीली फ्री में यूज कर सकते हो। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। कैरेक्टर्स के लिए आप मेरे प्लेलिस्ट में विजिट कर लेना और इस वीडियो से रिलेटेड कुछ भी क्वेरी हो तो आप लोग मुझे कॉमेंट करके पूछ सकते हो।